हलो गाइज और आज इस वीडियों हम लोग फिर से एक और इंपोरेंट टॉपिक कर रहे हैं जिसका नहीं है परकेंस कंदेंसेशन इफॉर्मेशन ऑफ सिनामिक एसट अगें यह जे पॉंट व्यू से एंड नीट पॉंट व्यू से यह रियक्शन जो है वो इंपोरेंट हो ज में बताऊंगा तो चलिए गाये शुरू करते हैं यह तीन चीज़ों के बारे में और सिनामिक एसट का फॉर्मेशन कैसे होता है उसको जानते हैं लेट्स वी परकेंस रियक्शन तो चलिए फस्ट फोल हम लोग कुछ इंपोरेंट को देखते हैं फस्ट फोल यहां पर यह इसके में जुर्थ है यहां पर हमें सबसे पहले बेंजल्डी हैट के जुर्थ पड़ेगी फ-e-c-h-o बेंजल्डी हैट का में जुर्थ पड़ेगा जिसका मैं यहां पर स्टॉप्चर बना देता हूं ना लोकडे टेक बैजीन रिंग हमें चाहिए और साथ में यहां पर CH3CO और यह दो यूनिट लगेंगी किसके through attach होगी oxygen के through इसको हम acid anhydride कहते हैं मैं इसको थोड़ा सा open करके लिख देता हूँ CH3C double bond O then OCOCH3 इसकी हमें जुर्ट पड़ेगी और इसको हम लोग acid anhydride कहते हैं तो चलिए second point देखते हैं इन reagents के साथ-साथ हमें sodium acetate की भी जुर्ट पड़ेगी उसके बिना यह reaction पॉसिबल नहीं है CH3C double O N A यहाँ पर positive or negative मैं दिखा देता हूँ उसके साथ-साथ हमें heat करना पड़ेगा reaction में बीच में और फिर पानी की जुर्ट पड़ेगी इन reagents के द्वारा ही हम लोग इस reaction को proceed कर पाएंगे इन processes के द्वारा और फाइनली थर्ड नमबर पर यहां पर हमें क्या मिलेगा से नमेक असद्र मिलेगा यह आपको द्यान रच train यह सारे processes करने की बाद हम में यहां सिन्यम आकर मिलेगा न वाटर से नमेक 시गा सिंभीमल इसको घ्रिक्व में लोग से चैपों इसको देखिए वंजीन रिंग है और उसके बाद यहां पर क्या लघा हुए 16 एच उसके पाद यहांः double bond उसके बाद यहांपर C H उसके पाद C O H इसको हम लोग cynamic acid कहते हैं bond check कर लीजिए इस carbon की čारोंगें माद वबरी है इस तरह से यह compound हमारे पास at the end मिलेगा और इसको हम लोगं अब जरा ध्यान से देखें हम लोग reaction को कैसे लिखेंगे तो जरा ध्यान से इसको देखें हमें यहां पर first of all तो वेंजल्डी हैट की जोड़ पड़ेगी तो मैं लिख देता हूं प्लस आपको किस चीज़ की जोड़ेगी तो चीछ त्री सी ओ और इसकी दो यृट को किस से आ सेब्स नेगटिव और एफड़ेगी यह कैसे होगा यह मैं आपको मेकनीजम में बटाओंगा सेकंड़ यहां पर रिपार की फोर्मेशन होगी और तीसरा यहां पर आपको हैड़ लेस्षिस करना पड़ेगा यह तीन स्टेफ में रेक्षिन होगी और अपको क्या मिल जाए तो यह तो हो गया रियक्शन और फाइनली हम चलते हैं इसके मेकानिजम पर जिसे आपको सब्स्रेट कौन है और दूसरा यहाँ पर कौन सी स्पीशी आरे जेंट आके अटैक करेगा और वो उसका नेचर क्या होगा तो जरा ध्यान से देखिए हमने इस कैमिकल रियक्शन में सबसे पहले बेंजल्डियाइड को लिया हुआ है तो आप लोग खुद से सोचिए कि जो बेंजल्डियाइड है वो कैसा होगा किस तरह से काम करेगा यह बेंजल्डियाइड का फॉर्मिला हुआ और हम सब लोग जानते कि यहाँ जो कार्बन है वो इलेक्ट्रों substrate की तरह काम करेगा ठीक है इसको electrons की जरुरत है अब यहाँ पर इसका मतलब हुए एक nucleophile की जरुरत है जो यहाँ पर क्या कर सके इस carbon पर attack कर सके तो ज़रा ध्यान से देखिए हमने यहाँ पर लिया क्या है आपने यहाँ पर acid acid anhydride को लिया है तो मैं acid anhydride का formula लिखता हूँ CH3C double bond O उसके बाद OCOCH3 यह acid anhydride का formula होता है अब जरा ध्यान से इसको देखिए suppose यह alpha carbon है alpha carbon यहाँ पर दो है किसके respect में देखेंगे इस group के respect में देखेंगे आप किसी भी alpha carbon को choose कर सकते हैं suppose मैंने इस carbon को choose किया तो यहाँ पर दो hydrogen आपको मैं इस तरह से दिखा देता हूँ एक hydrogen नीचे दिखा देता हूँ अब यहाँ पर इसके पास alpha hydrogen भी है और हमने यहाँ पर क्या डाल रखा है अगर आपने गोर से देखा हो तो जो reaction है basically sodium acetate की presence में होती है और उसमें यहाँ पर sodium acetate में acetate ion होता है जो कि क्या करेगा यह acetate ion के पास electrons होते हैं जो कि क्या करेगा इस hydrogen को अपनी तरफ खीचेगा अगर इस ने इस hydrogen को अपनी तरफ खीचा तो उसके बाद OCOCH3 यह जो specie आपको दिखाई दे रही है यह कैसा काम करेगी यह as a nucleophile काम करेगी यह सबसे important है अब आप समझी गए होंगे कि यहाँ पर हमने sodium acetate का इस्तमाल क्यों किया अब जरा ध्यान से देखिए होगा लेकवा बड़ा आसान सा काम क्योंकि इस कार्बन के पास अलेक्टॉंजj हैं देने को यह क्या करेगा थो यह क्या होगा कि यह जो Oxygen है वो अपने Electrons लेके अलग हो जाएगा So finally, यहाँ पर क्या बना गाई? जरह Dancers को देखिए pH पहले से था, उसके बाद यह Carbon उसके बाद यह Oxygen दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को उसके बाद यहाँ पर एक Hydrogen तो पहले से लगा होगा है उसके बाद वो जोड़ा Carbon है वो जुड़ गया है यहाँ से CH2, उसके बाद C, उसके बाद O और उसके बाद यहाँ पर O, उसके बाद यह C, डबल पॉंड O, CH3 इस तरह से यह पूरी यूनिट लंबी सी जाके जुड़ गए अब ज़रा ध्यान से देखिए इस यूनिट के रिस्पेक्ट में देखिए, यह यूनिट के रिस्पेक्ट है, यहाँ पर यह जो Carbon है, वो एलफा Carbon है, इस Oxygen पर नेगडिव साइन है, क्योंकि बेसिकली इसने क्या किया है, बाद अब ज़रा ध्यान से इसको देखिए, अब होगा क्या, इसको अंदर से ही इसको फोलो कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर H plus I निकला था बाहर, तो H plus I किसको मिल गया है, इस Oxygen को मिल गया है, इसको जरूरत थी, अब होगा क्या, इस Group के रिस्पेक्ट में यह Alpha Carbon है, और यह कौन सा Carbon है, बीटा, तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, हीट करेंगे, हीट करन आपको दिखाई दे रहा होगा, और बेटा पोजिशन पर यह OH ग्रूप आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ से जैसी आप हीट करोगे, Alpha बेटा पोजिशन से H2O को बाहर निकल दिया जाएगा, तो जरूरत देखिए, पानी यहाँ से बाहर निकलेगा, तो होगा क्या यह आपके पास pH, उसके बाद यहाँ पर क्या होगा, च उसके बाद डबल बॉंड, यह आपका डबल बॉंड जनरेट हो गया, और धिरे दिरे आप से नामिक एसड की दरफ बढ़ रहा है, अगर आप ध्यान से देखिए तो, तो उसके बाद यहाँ पर C, डबल बॉंड O, और इहाँ पर O, उसके बाद C, डबल बॉंड O, और यहाँ पर क्या होगा, च 3, अब बिल्कुल सा एक काम करना है आपको, बड़े ध्यान से इसको देखिएगा, उसके बाद आप इसको क्या करना है, एसको क्या करना है, वाटर के साथ ऐसे आप इसको रियक्शन तो होगा क्या यह बॉंड ब्रेक होगा वैसे लेंदी सा प्रोसेस है लेकिन आपको मैं सिंपल ट्रिक से समझाता हूं यहां पर इस बॉंड को ब्रेक किया जाएगा उसमें इलेक्ट्रोन ऑक्सीजन जो है जाधा एलेक्ट्रोन एकटिव है तो इसको क्या मिलेगा वाटर की तरफ से क्या मिलेगा ओएच माइन मिल जाएगा तो ज़रा ध्यान से इसको देखिए इस तरह से पॉंड क्लिवेश होने के बाद आपका सिनेमिक एसे तैयार हो गया यहां पर यह पर यह पी एच उसके बाद सी एच डबल बॉंड उसके बाद सी एच और आपको दर गोर से देखें कि आपको क्या मिल गया है C.00-O.H इसी को लोग क्या बोलता है, सिनामिक एसे तो इस तरह से घाई आप लोग सिनामिक एसेट को बना सकते हैं वने एक वेस्टे का पार पूचा गया है, प्रसेस को धियान से देखिए आपने किस किन चीजों का इस्तमाल किया, एक त आपको समझ भाया होगा मेकानिजम से और भी अच्छे से तरीके से तरीके से तरीके से अच्छे से पिक पीडियो था मिशन आए और प्लेस अच्छे से सिर्दिजम सब्सक्राइब छों